हेलो एब्रिवान, मैं शुरेयस बढ़िये, आप सब का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज हम एंशेंट हिस्ट्री आफ इंडिया सीरीज से लेक्चर नमबर 24 पर डिसकेशन करने वाले हैं जिसमें हम Jain Literature and Councils को स्टड़ी करेंगे हमने अल्रेडी जैनिजम से तीन पार्ट्स डिसकेश कर लिए है, तीन लेक्चर्स डिसकेश कर लिए हैं एक में हमने Life of Mahavir, एक में हमने Doctrine और एक में हमने Sex of Jainism स्टड़ी कर लिए है जिन लोगों ने वा लेक्चर्स नहीं देखे, उसके लिंक दिस्क्रिप्शन में दी हुई है वो लेक्चर्स को देख ले, ताकि आपका Jainism अच्छे से क्लियर हो जाए बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है Jainism for every complete exam Anger, बिगेट्स, more anger and forgiveness and love led to more forgiveness and love Beautiful thought from Mahavir If you have any doubt, you can ask me on Instagram, this is my Instagram ID This is my Facebook page, this is my Telegram channel and this is my YouTube channel मेरे YouTube channel को subscribe करे और bell icon को press करे ताकि आने वाले वीडियोज के notification आपको मिलते रहे So, अब हम सबसे पहले जो topic पढ़ने वाले है, वो है Jain Literature अब हम Jain Literature को study कर लेते हैं, एक्जाम में इससे question आने के chances बहुत जादा होते हैं So, अब हम सबसे पहले देखते है Jain Literature में ये एक literature होता है और ये जितने भी है, ये क्या होता है आगम literature consists of mini text है ना तो इसमें बहुत सारे ऐसे किताबे हैं जो कि sacred books माने जाते है Jain Religion की ये चीज़ आपको idea में दे चुका हो उसके अलावा इनको लिखा जाता है अर्धमगदी में जो कि एक form है प्राकृत language का इसी में लिखे जाते है Jain Literature के आगम, तो उसके बाद दूसरे जो लिटरेचर है दूसरे जो type of literature है वो है non-ागम literature non-ागम जो literature है उसमें commentary and explanation है आगम literature गया ना तो आगम literature में कुछ लिखा गया है तो उसको explain किया गया है और उसके उपर कुछ commentary भी दी गई और भी कुछ उसके बारे में लिखा गया है यह independent works है और यह कौन बनाता है यह ascetics और scholars बनाते है यह जो non-ागम लिटरेचर होते हैं उनको यह जो सन्यासी है वो यह फिर जिन्होंने बहुत अच्छे से study करके रखी हुए जैनिजम की वो लोग इसको लिखते है तो यह कौन-कौन से language में है लग-अलग languages में लिखे जाते है यह प्राकृत में लिखे जा सकती है संस्कृत में लिखे जा सकती है अपर भ्राम सा language है या फिर ओल्ड मराठी है राजस्थानी गुजराती हिंदी कंणर तमिल जर्मन एंड इवन इंगलिश में भी यह नौन अगम लिटरेचर जो है यह लिखे गए इस तरह से दो लिटरेचर जैनिजम में माने जाते हैं में लिटरेचर अब हम देख लेते हैं कि लिटरेचर कौन-कौन से हैं में लिटरेचर तो सैक्रिट लिटरेचर सबसे पहले देख लेते हैं जैसे कि हम आगम कह रहे या फिर सैक्रिट जो हमारी पवित्र किताब है व इसे बारा उपांग हैं, उसके साथ-साथ, थोर्ड जो हम देख रहे हैं, यह दस परिक्रमा है, तो यह भी एक sacred literature है, परिक्रमा, इन सब चीजों में आपको जैनिजम की आइडिया मिलेगी, religion की, ओके, सो दस परिक्रमा है, छे छेद सुत्रज है, चार मूल सुत्र है, दो सु है, वो, तो यह oldest text माना जाता है, ऐसा कहा जाता है, कि जो महावीर ने जो जो चीजे की है, जो महावीर की जो preachings है, जो फॉलो करते थे जो चीजे, वो सब परव या फिर यह परवाज में लिखा है, हुआ है, तो मैं आपको यह भी बता दू कि चवदा ऐसी परव है, तो य यह जो परव है, यह बारांगों में ही दिया हुआ है, उसके बाद हम देखते अधर इंपोर्टन जैन लिटरेचर जो है वो, बाकी जो जैन लिटरेचर है, जो की बहुत जादा इंपोर्टन है, वो है कलपसुत्र, तो यह कोई religious वाले नहीं है, बट कलपसुत्र है, सांस् और इनने लिखा हुआ है बद्रवाउ ने, बद्रवाहु चरित्र, यानि बद्रवाहु चरित्र है उनकी बायोग्राफी है, जो बद्रवाहु है उनकी, तो यह भी एक किताब माने जाती है जैनिजम की, उसके बाद परिशिष्ट परवन, परिशिष्ट परवन जो है यह जो कि हेम चंद्रा ने लिखा हुआ है इसमें क्या है सो इसमें दिया हुआ है जो भी इतिहास है जो भी हिस्ट्री है जो जैन टीचर से अतिर्थकार रहे गए है उनकी यहां पर हिस्ट्री दी गई है परशिष्ट परवन में यह एक और जैन लिट्रेचर बनता है important literature यह रहा हमारा जैन लिट्रेचर का part जो कि हमने अभी डिसकस कि अब हमें जैनकांसिल्स डिसकस करना है जैसे कि हम बुद्धि जममें भी कॉंसिल्स पढ़ चुड़ के पर से पर कंसिल्स के बारे में आपको एक आइडिया दे दू कि जो कॉंसिल्स होते हैं ये मीटिंग्स जैनेंग जैसा होता है जैसे आज CT verse 2 ऐसे कुछ जो होते हैं वहांक्ति जो हुएं गाशी दो से वार्थन से पर जिसेृधन से सब चाहिए तो papis is चुब काउंसिल हुए थे उस तरह से जो जैनीजम है उसमें दो काउंसिल लिए गया अब तक ओके सो यहां पे जो दो काउंसिल है इनको हम देख लेते हैं जो फॉर्स्ट काउंसिल था जैनीजम का यह फॉर्स्ट काउंसिल पाटली पुत्र में लिया गया था और टाइम था 3rd century BC य और आप अगर जानते ही है कि जो चंदरगुप्त मौरिय थे तो उन्होंने आखरी समय में उन्होंने सब चीजे त्याग दी थे और उन्होंने जैनीजम को यहां पे अपनाया था जैनीजम को उन्होंने एडॉप्त किया था फॉलो किया था जैनीजम को यहां पे चंदरग जैन काउंसिल है यह वल्लभी नाम की जो जगह है वहा लिया गया था और इसका समय आता है पास्टो बारा एडी फाइव वन टू एडी में यह लिया गया था इट वाज प्रिसाइड़ बाई देवर्धी शमस्त्रमना तो देवर्धी शमस्त्रमना जो थे उनके वक्त यह इस महित्रक रूल था उस वक्त वल्लभी में सो शायद उनका सपोर्ट हो गाई महित्रक का बट यह जो लिया गया था यह जो भी मौंग थे ना जैन मौंग जो श्वेतांबर जैन मौंग थे उन्हीं के अंडर लिया गया था यह यहां पर समझता है इसके प्रिसेंट बनाए ग जो इनका फाइनल कंपाइलेशन है यहां हुआ था हाला कि यह जो बाराभ आंग है इस सेकेंड जो जैन कांसिल रहे है एक्जाम पॉइंट ओफ भी बहुत जादा इंपोर्टन रहे हैं एग्जाम पॉइंट उफ व्योप बहुत ज़ादा वीडियो पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें शेर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूटुब चैनल को अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो फॉलो और लाइक करें मेरे पेजस को फेस्बुक पे श्रेयस बढ़ी है श्रेयस बढ़ी है श्रेयस बढ़ी है इंटर्प्रेटेशन यह मेरे Facebook पेजे से आप मुझसे connected रहना चाहते है तो आप Instagram पे भी मुझे follow कर सकते है या फिर मेरे बारे में और information चाहते है तो आप श्रेयस बढ़ी है